अब मेडिकल प्रोटेक्शन बिल यदि जो आ गया तो आपको भी हथकड़ी लगा के जेल भेज देगा। मैं कहता हूँ कि डॉक्टर का सेफ्टी है मेरा। यदि जो मेडिका में चले जाइए मित्र, यदि जो पारस में चले जाइए, वेदांता में चले जाइए, गुरु नानक में चले जाइए, सारे प्राइवेट अस्पताल में जाइएगा, जो गरीब आदमी आता है उसके प्रति उसकी जान के परवाह देखता नहीं है। पहले पचास हजार लाओ, और यदि जो कोई दुर्भाग्य से कोई मृत्यु हो गई अस्पताल में तो तीन दिनों तक आईसीयू में रख करके बिल बनाता है। यदि जो आवे तो मेडिकल प्रोटेक्शन बिल में डॉक्टर के आवे तो मरीज के भी आवे, उसकी मृत्यु कैसे हो गई?
तो वो डॉक्टर बोलेगा हम भगवान थोड़ी, हम तो इलाज कर रहे हैं।
भगवान दूसरा भगवान और के है नहीं, हम नहीं चाहते हैं, ना निजी स्कूल चाहते हैं, ना निजी अस्पताल चाहते हैं।
राज्य में पिछले कई वर्षों से मेडिकल प्रोटेक्शन बिल को लेकर मांग चल रही है। हर बार विधानसभा में आता है और प्रवर समिति में चला जाता है। आज भी मेडिकल प्रोटेक्शन बिल चला गया। तीस विधायकों का संशोधन था, तीस संशोधन। अकेला जी भी उसमें से हैं जो कहते हैं कि मेडिकल प्रोटेक्शन बिल का कोई ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं ज़रूरत है?
मैं उसको ये कहा कि प्रवर समिति में लाइए, काहे नहीं लाइएगा?
क्यों?
जब हम लोग दिया है तो विपक्ष के लोग ने कहा मेडिकल प्रोटेक्शन बिल को नहीं लाना चाहिए, ये तो हम लोग तो भी है पचास गो, तो प्रवर समिति में जाएगा, जितने मेंबर होंगे उस पर विचार करेंगे आखिर हम मेडिकल प्रोटेक्शन बिल क्यों लाएं, क्या काहे लावें। एक उदाहरण मैं देता हूं आपके माध्यम से।
डॉक्टर मेरे सेफ्टी के लिए लाइए।
मेरे, मैं कहता हूं कि डॉक्टर का सेफ्टी है मेरा, लेकिन एक बात आपके माध्यम से मैं जाता हूं, यदि जो मेडिका में चले जाइए मित्र, यदि जो पारस में चले जाइए, वेदांता में चले जाइए, गुरु नानक में चले जाइए, सारे प्राइवेट अस्पताल में जाइएगा, जो गरीब आदमी आता है उसके प्रति उसकी जान के परवाह देखता नहीं है। पहले पचास हजार लाओ, पहले पचास हजार लाओ, और यदि जो कोई दुर्भाग्य से कोई मृत्यु हो गई अस्पताल में तो तीन दिनों तक आईसीयू में रख करके बिल बनाता है। और यदि जो हम जैसे लोग, आप जैसे लोग, इन लोगों से उसका विरोध करने जाएगा, अब मेडिकल प्रोटेक्शन बिल यदि जो आ गया तो आपको भी हथकड़ी लगा के जेल भेज देगा।
ओ, इसीलिए आप बोल रहे थे कि
हाँ, नहीं, गरीब लोग जहाँ देखिए ना, मेडिकल प्रोटेक्शन बिल इसलिए हम लोग ने प्रवर समिति में भेजा है कि पहले पेशेंट प्रोटेक्शन बिल भी लावे, यदि जो आवे तो मेडिकल प्रोटेक्शन बिल में डॉक्टर के आवे तो मरीज के भी आवे, उसकी मृत्यु कैसे हो गई?
तो वो डॉक्टर बोलेगा हम भगवान थोड़ी, हम तो इलाज कर रहे हैं।
भगवान दूसरा भगवान और के है। अब पैसा लेने दस भगवान नहीं है क्या? पैसा लेता है जो आईसीयू में रखे सो वो नहीं देखे हैं आप?
आप मतलब कह रहे कि मृत आदमी को भी आईसीयू में रखा रहता है और पैसा।
अरे हाँ, ऐसा कई जगह भैया हुआ है, एकदम सच्चाई मैं बोल रहा हूँ।
और आयुष्मान को लेकर आप लोग का क्या था? क्या आयुष्मान
आयुष्मान वाला भी यानी कहेगा मेरे यहाँ लागू नहीं है, लाओ पहले पैसा। और गरीब बेचारा अपने जान को बचाने के लिए पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख, तीन लाख ले देता है। आप देखिए, मैं तो वहाँ आपके विधानसभा में कहता हूँ, जितने प्राइवेट अस्पताल है उनको बंद कर दो, एम्स के तर्ज पर पूरे देश में लागू मेडिकल बनाओ, अस्पताल बनाओ, रिम्स के स्तर पर सारे प्रमंडल में बनाओ, प्राइवेट अस्पताल बंद हो जाएंगे।
तो आप नहीं चाहते निजी अस्पताल?
नहीं, नहीं, हम नहीं चाहते हैं, ना निजी स्कूल चाहते हैं, ना निजी अस्पताल चाहते हैं।
तो अगर मान लीजिए आपकी सरकार है, एक बिल आप क्यों नहीं लाते हैं कि जितना भी निजी स्कूल और कि उसको टेक ओवर कर ले सरकार?
भाई हम तो वहाँ मैंने बोलता हूँ, एक बार एक सुनिए, हमने कहा कि निजी अस्प-, निजी अस्पताल में बेचारा गरीब आदमी तो लूट जाते हैं, निजी स्कूल में तो कोई गरीब आदमी का बेटा पढ़ता नहीं है मित्र। तो हमारा देश गरीब का देश है, सत्तर परसेंट गरीब, अस्सी परसेंट, पचासी परसेंट छोड़ दीजिए तो सब गरीबी लोग हैं जिनके बेटा बेटी स्कूल में नहीं पढ़ता था, इतना पैसा लगता है नहीं। तो मैं सरकार से चाहते हैं कि गरीब को यदि जो उत्थान करना चाहते हैं तो ये ऐसा व्यवस्था करें कि गरीब का बेटा, जैसे हम लोगों ने कहा राष्ट्रपति का बेटा हो चाहे भंगी का संतान, शिक्षा एक समान, ये है ना। हाँ, मैं ना, नारा लगाया हूँ।
लेकिन एक डॉक्टरों का तर्क है कि आ, हम लोग तो पेशेंट को नहीं चाहते कि मरे, हम लोग इलाज करते हैं, जीवन और मृत्यु हमारे हाथ में नहीं है।
नहीं, ऐसा नहीं है,
अब कोई आता है उस समय गुस्सा के और पीट पाट के चला जाता है
बिल्कुल नहीं है, नहीं कोई नहीं जाता है। सबसे पहले यदि जो कोई कुछ आपके माध्यम से मैं आग्रह करूंगा कि पहले पेशेंट के भर्ती करो, पैसा मांगने का प्रयास नहीं करो, इलाज करो।
और बोले फिर हमको हड़ताल पे जाना पड़ता है। तो पेशेंट,
पहले एक लाख रुपया रखो तब तुम अरे चले, अरे तो तब
हम लोग चैरिटी थोड़ी करें, हम लोग प्रोफेशनल हैं, जैसे वकील होता है जैसे वो वैसे हम हैं। हमको तो।
लुटेरा के और हम प्रोटेक्शन दें।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.